Hello friends, doctor Ranjan here. आज मैं आपको बताऊंगा अगर आपका डॉग ओवर सलाइवेशन कर रहा है या panting कर रहा है, सांसें ज़ोर ज़ोर से ले रहा है, उसके मुंह से लगातार सलाइवा गिर रहा है, तो उसके क्या इंडिकेशन है, वो क्यों ऐसा कर रहा है। सबसे पहले गर्मियों का दिन है तो ये प्रॉब्लम हमारे पास काफ़ी आ रहा है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर ओवर सलाइवेशन है या panting है तो उसके दो कारण हो सकते हैं शुरुआती में, या तो फीवर हो सकता है या हीट स्ट्रोक हो सकता है। टेम्परेचर जब भी डॉग का 103 के ऊपर जाता है तो आप देखोगे कि डॉग तेज़ तेज़ से सांसें लेने लगता है और 105 के ऊपर जाएगा तो उसके you know टंग से सलाइवा नीचे ड्रूल करेगा, लगातार गिरता रहेगा। एक तरह से शरीर से हीट को बाहर निकलने का उनका ये नेचुरल तरीका है। तो अगर सलाइवेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आप टेम्परेचर चेक करें, अगर तो टेम्परेचर ज़्यादा है तो आप उसको अपने वेट के पास ले जाएं। जब तक आप अपने वेट के पास नहीं ले जाते हैं तो आप पैरासीटामोल का टैबलेट 10 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से अपने डॉग को दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पे याद रखें कि पैरासीटामोल का जो टैबलेट है सिर्फ सिम्टम्स को दबाता है, कभी भी बीमारी को ठीक नहीं करता। तो हमेशा आप अपने वेट से उसका चेकअप ज़रूर कराएं ताकि आपके डॉग का प्रॉपर ट्रीटमेंट हो सके। दूसरा जो प्रॉब्लम हो सकता है वो हो सकता है हीट स्ट्रोक। जब भी आपका डॉग गर्मियों में थर्ड फ्लोर पे जैसे कि रह रहा हो या गाड़ी में बंद हो गया हो या वहाँ पे रह रहा हो जहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो हीट स्ट्रोक dogs में काफ़ी कॉमन है। और ख़ास करके वैसे ब्रीड में जिनका जो चेहरा है चपटा होता है, उनको सांस लेने में और दिक्कत होती है। ऐसे में जो डॉग का बॉडी टेम्परेचर है 105 से लेके 107 डिग्री फ़ारेनहाइट तक जा सकता है और उसके लिए लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। तो जब भी गर्मियों में आपको लगे कि आपका डॉग अचानक से बहुत तेज़ तेज़ सांसें ले रहा है और शरीर बहुत गर्म है और हीट स्ट्रोक सस्पेक्ट कर रहे हैं, तो इमीडिएटली उसको आप ठंडे पानी से नहला दें। अगर 5 से 10 मिनट तक आप उसको ठंडे पानी से शावर देते हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो टेम्परेचर है वो 2 से 3 डिग्री नीचे आ जाएगा और जो डेंजर लाइन है आप उससे बच जाएंगे। उसके बाद आप उसको अपने वेट के पास ले जाएं। अगला जो कारण हो सकता है वो डेंटल इन्फेक्शन हो सकता है। अगर दांतों में कोई इन्फेक्शन है, टार्टर है, प्लेक है, उसमें कोई डेंटल इशू आ रहा है, गम में इन्फ्लामेशन है, तो भी जनरली आप देखोगे कि आपका डॉग है ड्रूल करता रहेगा, उसका सलाइवा गिरता रहेगा। ऐसे में आप गम को देखो, उसमें रेडनेस है या ब्लीडिंग है या उसमें वो स्वेलन है, तो आप इमीडिएटली अपने वेट के पास ले जाएं और इसका ट्रीटमेंट कराएं। और घर में क्या करें, घर में जनरली ना आप कम से कम सप्ताह में 2 से 3 बार उसका ब्रश करें। पोटेशियम परमैंगनेट करके एक मेडिसिन आता है जो चुटकी भर थोड़ा सा पानी में डाल के आप उसको डेंटल क्लीनिंग के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके डॉग के हाइजीन के लिए, डेंटल हाइजीन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा जो चौथा कारण जो हो सकता है वो हो सकता है ट्यूमर।
आप देखो कि उसके गम में या माउथ के आसपास कोई ट्यूमर ग्रोथ तो नहीं हो रहा। अगर ट्यूमर ग्रोथ हो रहा है तो वो भी सलाइवेशन के कारण हो सकता है। उसका कीमोथेरेपी करवा सकते हैं या सर्जिकली रिमूवल उसका एक ऑप्शन होता है, वो आप अपने डॉग का करवा सकते हैं। पांचवा इशू जो हो सकता है वो हार्ट इशू हो सकता है। अगर आपका डॉग एज्ड है, उसके हार्ट में कोई प्रॉब्लम है तो उसको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। अब ये हार्ट इशू और नॉर्मल टेम्परेचर हीट स्ट्रोक को कैसे डिफ्रेंशिएट करें? जनरली अगर हार्ट इशू है तो डॉग सांस ज़ोर ज़ोर से खींच के लेगा, ऐसा लगेगा उसको हवा की कमी महसूस हो रही है, ऑक्सीजन की कमी महसूस हो रही है और सांस को खींचने की कोशिश कर रहा है, वो लगातार पैंट नहीं करेगा। और उसके टंग को अगर देखेंगे तो वो प्रॉपर पिंक नहीं होगा, हल्का ब्लूइश होगा। अगर वो सांस खींच के ले रहा है और टंग हल्का ब्लूइश है तो आप समझ लो आपके डॉग को कोई हार्ट का इशू है। ऐसे में आप अपने वेट को कंसल्ट करें, वो फर्दर टेस्टिंग करेंगे और उस हिसाब से उसका ट्रीटमेंट करेंगे। छठा जो हो सकता है ओवर एक्सरसाइजिंग। समटाइम क्या होता है कि लोग डॉग को बाइक पे पीछे बांध लेते हैं, उसको दौड़ा देते हैं, या समटाइम फील्ड में बहुत तेज़ दौड़ा देते हैं। खास करके गर्मियों के दिन में ओवर एक्सरसाइज के कारण भी पेंटिंग हो सकती है। लेकिन जो भी ओवर एक्सरसाइज के कारण पेंटिंग होती है वो जनरली पाँच से दस मिनट जब वो शांत होगा वो अपने आप ठीक हो जाएगा। सातवां जो कारण हो सकता है वो अनीमिया हो सकता है, बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी, खून की कमी का होना। जनरली हीमोग्लोबिन क्या करता है, बॉडी में ऑक्सीजन को कैरी करता है हार्ट से बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में। अगर उसका हीमोग्लोबिन कम है तो जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी है उसकी कम जाती है, ऐसे में उसको ज़्यादा ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है और डॉग तेज़ तेज़ सांस लेता है, ज़्यादा ऑक्सीजन खींचने का प्रयास करता है। तो ये सारे कारण हैं जिनकी वजह से ओवर सलाइवेशन हो सकता है, पेंटिंग हो सकता है। तो आप वन बाय वन इसको डिफ्रेंशिएट करें और अकॉर्डिंगली अपने डॉग का ट्रीटमेंट अपने वेट से कराएं। Thank you friends, thank you very much.